हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो आज की वीडियो में हम लोग करने वाले हैं class 8 biharboard के साइंस की बुक से चैप्टर नंबर 5 bal se jor ajmaish. इस चैप्टर का अभी हम लोग करेंगे, जो भी इसके अंदर question answer और fill in blanks, match the following वगैरह है, उन सबको करेंगे, ठीक है। अगर आपको इस चैप्टर को समझना है, ठीक है, बारीकी से हर एक पॉइंट्स को, तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। ज़्यादा बच्चों कमेंट अगर आते हैं तो इसके लिए मैं अलग आपके लिए एक वीडियो बना दूंगा, ठीक है। आज हम लोग करने वाले हैं इसका जो question answer है, जो एक्सरसाइज है, अभ्यास है, इसमें जो भी क्वेश्चंस दिया गया है इसको हम लोग करेंगे, ठीक है। मैंने आपके लिए कॉपी में लिख दिया है, आप उसको स्क्रीनशॉट लेके भी लिख सकते हैं या फिर आप इसको उतार भी सकते हैं, ठीक है। वीडियो प्ले करके आप पॉज करके उतार सकते हैं, ठीक है। और अगर आपको पीडीएफ लेना हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम या फिर मुझे फेसबुक, टेलीग्राम पर आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। वहाँ आपको फॉलो करना होगा और उसके बाद आप मुझे अपना नाम और क्लास बताइएगा, आपको वहाँ पर पीडीएफ मिल जाएगी जो भी होगा, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं। जो इसके question answer है देखते हैं उसका क्या क्या आंसर है। देखो पहला क्वेश्चन है, किसी वस्तु को धक्का देना या खींचना कौन सा क्रिया है? तो किसी वस्तु को धक्का देना या खींचना बल कहलाता है, इस क्रिया को अंतःक्रिया कहा जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन इसका है, बल क्या है? तो बल एक तरह का धक्का या खिंचाव है जिसके कारण स्थिर वस्तु में गति पैदा होती है तथा गतिशील वस्तु गतिशील वस्तु की अवस्था या दिशा में परिवर्तन होता है, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन है, बल द्वारा कौन कौन सी क्रिया की जा की जा सकती है? तो बल द्वारा अनेक क्रिया क्रियाएं की जा सकती हैं जिनमें निम्न प्रमुख हैं। पहला हो गया स्थिर वस्तु को गतिशील किया जा सकता है। उसके बाद है गतिशील वस्तु की दिशा में दिशा बदली जा सकती है। तीसरा है किसी वस्तु की आकृति बदली जा सकती है। और उसके बाद है गतिशील वस्तु की गति के गति को बढ़ाया या घटाया जा सकता है, ठीक है, या वस्तु को स्थिर किया जा सकता है, ठीक है। तो ये तीसरा क्वेश्चन का ये आंसर है, आप इसको नोट कर लीजिए या फिर आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपका चौथा क्वेश्चन है, वस्तुओं की अंतःक्रिया से आप क्या समझते हैं? तो इसका आंसर होगा, जब किसी एक वस्तु द्वारा दूसरे पर बल लगाया जाता है तो दूसरी वस्तु भी पहले पर विपरीत दिशा में बल लगाती है, इसी प्रक्रिया को अंतःक्रिया कहा जाता है। अतः बल लगाने के लिए कम से कम दो वस्तुओं में अंतःक्रिया का होना आवश्यक है, ठीक है। तो ये आपका चौथा क्वेश्चन का आंसर हो गया। पांचवा क्वेश्चन कहता है, एक ऐसा उदाहरण दीजिए जिसमें दो व्यक्तियों द्वारा बल आरोपित किया जा रहा है किंतु परिणामी बल शून्य होता है, ठीक है। तो यहाँ पर लिख लीजिए उदाहरण के तौर पर रस्साकशी, या जो रस्सा वाला हम जो हम लोग खेल खेलते हैं ना, दोनों तरफ से खींचते हैं, तो उसमें खेल को ले सकते हैं। इसमें दो व्यक्तियों द्वारा विपरीत दिशाओं में बल आरोपित किया जा रहा होता है लेकिन परिणाम शून्य ही होता है, ठीक है। जिसकी तरफ ज़्यादा force लगेगा तभी जाके जो है वो उस तरफ झुकाव होता है, या नहीं तो क्या होता है, परिणाम जो है उसका शून्य होता है, वो स्थिर होता है, ठीक है। छठा क्वेश्चन है, रस्साकशी के खेल में दो दलों द्वारा बल किस दिशा में लगाया जाता है? रस्साकशी के खेल में दो दलों द्वारा बल विपरीत दिशा में यानी कि उल्टे दिशा में लगाया जाता है, एक दूसरे के अगेंस्ट लगाया जाता है, ठीक है। उसके बाद आपका सातवां क्वेश्चन है, संपर्क असंपर्क बल के दो प्रकारों को स्पष्ट कीजिए। यानी कि संपर्क और असंपर्क जो है ना, ये आपका दो क्या है, बल के दो प्रकार हैं। तो बल के दो प्रकारों को स्पष्ट कीजिए, यानी कि संपर्क और असंपर्क को समझाना है। जब दो वस्तु प्रत्यक्ष रूप से यानी कि डायरेक्टली संपर्क में हो या किसी वस्तु के माध्यम से संपर्क में हो, तो दोनों वस्तुओं के बीच लगने वाले बल को संपर्क बल कहते हैं। संपर्क बल के दो प्रकार हैं, पेशीय बल और घर्षण बल, यानी कि जो आपका मस्कुलर force हो गया और एक आपका फ्रिक्शनल force हो गया। जब दो वस्तु के संपर्क में आए बिना ही उन वस्तुओं के बीच लगने वाले बल को असंपर्क बल कहते हैं। यानी कि जब दो वस्तुओं के संपर्क में आए बिना ही, ठीक है, उन यानी कि दो वस्तु के संपर्क में आए बिना ही जो उन वस्तुओं के बीच जो बल लगता है, लगने वाले बल को असंपर्क बल कहते हैं, ठीक है। बात समझ में आ गई। असंपर्क बल मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, एक होता है गुरुत्वाकर्षण बल और एक होता है चुंबकीय बल। यहाँ पर आपको क्या करना है, गुरुत्व, जो आठवां क्वेश्चन है इसमें आपको गुरुत्वाकर्षण बल, विद्युत बल, घर्षण बल से आपको इसको इसे क्या समझते हैं, इसको आपको समझाना है, ठीक है। यानी कि एक एक लाइन दो दो लाइन का आपको लिख सकते हैं, ठीक है। मैंने यहाँ पर छोटा छोटा लिख दिया है कि गुरुत्वाकर्षण बल ब्रह्मांड में सभी पिंड एक दूसरे पर अपने द्रव्यमान के कारण बल लगाते हैं, जिसे गुरुत्व गुरुत्वाकर्षण बल कहते हैं, यानी कि ग्रेविटेशनल force कहते हैं, ठीक है। हर एक बॉडी क्या करती है, दूसरे बॉडी पर एक force एग्जर्ट करती है, ठीक है, उसी को हम लोग गुरुत्वाकर्षण बल कहते हैं। विद्युत बल क्या होता है, विद्युत बल उसे कहा जाता है जो आवेश द्वारा यानी कि चार्ज के द्वारा उत्पन्न होते हैं तथा दो वस्तुओं के बीच बिना संपर्क के लगते हैं, ठीक है। आ, उसके बाद है आपका घर्षण बल। जब कोई वस्तु किसी दूसरी वस्तु के संपर्क में गति करती है तो एक बल उस वस्तु की संपर्क सतह में गति की विपरीत दिशा में कार्य करने लगता है, इस बल को घर्षण बल कहा जाता है, ठीक है। ये हो गया आपका आठवां क्वेश्चन का आंसर। कई सारे बच्चों को ये होगा कि विद्युत बल, विद्युत बल जो है वो असंपर्क बल कैसे हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आपकी किताब में ही दिया गया है कि अध्याय दो में आवेशों के बीच लगते हुए विद्युत बल के विभिन्न प्रयोग भी आप कर चुके हैं। यह भी, ये भी ऐसे बल हैं जो दो वस्तुओं के बीच बिना संपर्क किए लगते रहते हैं, ठीक है। तो ये क्यों, कौन सा हो गया, दो वस्तुओं के बीच बिना संपर्क किए यानी कि असंपर्क बल का ये उदाहरण हो गया विद्युत बल, ठीक है, विद्युत बल, ठीक है। कोई भी थोड़ा सा डाउट नहीं रहना चाहिए कि हाँ भाई कहाँ से आंसर आ गया, ठीक है। अगर आपको कोई भी डाउट होता है आप कमेंट में ज़रूर पूछ लीजिएगा। प्रश्न नंबर नाइन है, भार क्या है, क्या भार को बल की माप के लिए प्रयुक्त किया जा सकता है? जिस बल से पृथ्वी किसी वस्तु को अपने केंद्र की ओर आकर्षित करती है, अट्रैक्ट करती है, वही बल यानी कि वही force उस वस्तु का भार कहलाता है, मास कहलाता है, ठीक है।
सॉरी वेट, यहाँ पर वेट हो जाएगा, भार का मतलब हो गया वे, वेट, ठीक है। मास का मतलब द्रव्यमान होगा और वेट मतलब भार होगा, ठीक है। तो वेट क्या होगा, जिस force से कोई आ, किसी भी ऑब्जेक्ट को ज़मीन अपनी ओर खींचती है उसी force को हम लोग वेट कहते हैं, यानी कि भार कहते हैं। और ये कहता है भार को बल की माप के लिए प्रयुक्त किया जा सकता है, बिल्कुल हाँ, भार को बल की माप के लिए प्रयुक्त किया जा सकता है, ठीक है। चलिए उसके बाद आपका अगला क्वेश्चन इसमें जो है वो आपका है आ, मिलान करना है इसमें, यानी कि जो आपको मैच the following दिया गया है, ठीक है। यहाँ पर क्या कह रहा है, गुरुत्वाकर्षण बल, तो गुरुत्वाकर्षण बल में आपको क्या लगाना है, सेब का पेड़ से टूटकर नीचे गिरना, ये क्या है, ये ग्रेविटेशनल force का एग्जाम्पल हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर आप इसको लगा लीजिएगा इसमें। विद्युत बल, तो विद्युत बल क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर देखिए कागज़ के टुकड़े का आकर्षित करना, देखो आकर्षित करना ये क्या है, कागज़ के टुकड़े का आकर्षित होना, जो कागज़ का टुकड़ा है ना वो चार्ज के ज़रिया ही अट्रैक्ट होता है, ठीक है। आपको क्लास में बताया गया होगा, या जब आपने जो चार्ज वाला चैप्टर क्लास सेवन में पढ़ा होगा तो उसमें आपने देखा होगा जो आवेश के ज़रिया जो होता है, कंघी जब हम लेते हैं और उसके बाद उसको सर में रगड़ते हैं, बालों में रगड़ के, उसके बाद जब हम उसको कागज़ के पास लेके आते हैं तो वो कागज़ के टुकड़े को आकर्षित करता है, तो ये विद्युत बल का एग्जाम्पल हो गया। घर्षण बल क्या हो गया, देखो यहाँ पर उष्मा उत्पन्न होना, घर्षण बल जब लगेगा तो क्या होगा, उष्मा उत्पन्न होगी, हीट जनरेट होगा। चुंबकीय बल लोहे की आ, किल को आकर्षित करता है चुंबकीय बल, ठीक है। पेशीय बल घोड़ा द्वारा गाड़ी गाड़ी खींचना, ये क्या हो गया, घोड़ा द्वारा गाड़ी खींचना, ये हो गया पेशीय बल, ठीक है। तो चलिए अब ग्यारहवां क्वेश्चन को देखिए। ग्यारहवां क्वेश्चन है, बल की इकाई का नाम बताइए। तो बल की इकाई का नाम न्यूटन है, जिसे एन द्वारा प्रकट किया जाता है। उसके बाद बारहवां क्वेश्चन है, जब गेंद हवा में फेंकी जाती है तो उस इसकी गति में परिवर्तन होता रहता है, यह परिवर्तन किन किन बलों द्वारा किया जाता है? तो यहाँ पर देखो, जब गेंद हवा में फेंकी जाती है तो इसकी गति में परिवर्तन निम्नलिखित बलों द्वारा होता है। पहला तो घर्षण बल होता है जो कि हवा से लग रहा होता है, गुरुत्वाकर्षण बल होता है जो ज़मीन खींच रही होती है, और पेशीय बल जो हमने फेंकते हुए हमने लगाया है, ठीक है। उसके बाद आपका जो यहाँ पर तेरहवां क्वेश्चन है, उसमें कहता है पेड़ से नीचे गिरते सेब पर कौन सा बल कार्य करता है? तो इसका आंसर लिख लीजिएगा, पेड़ से नीचे गिरते समय सेब पर गुरुत्वाकर्षण बल कार्य करता है, ठीक है, जो मैंने यहाँ पर बताया था। तो सेब पर जो है कौन सा बल कार्य करता है, सेब पर गुरुत्वाकर्षण बल कार्य करता है, ठीक है, ये लिख लीजिएगा। उसके बाद है जब दो वस्तुओं को एक दूसरे के साथ रगड़, जब दो वस्तुओं को एक दूसरे के साथ रगड़ खाता है तो इनके सतहों के बीच जो बल कार्य करता है वो बल क्या होता है, घर्षण बल होता है, ठीक है। तो इसमें लगा लीजिएगा टिक, ये ऑप्शन नंबर दो सही है। इनमें से इनमें कौन असंपर्क बल है, खिंचाव, धक्का, चुंबकीय या घर्षण? चुंबकीय हो जाएगा, ठीक है, इसका आंसर चुंबकीय हो जाएगा। तो यहाँ पर जो आपका एक्सरसाइज था वो हल हो चुका है, टोटल का टोटल मैंने आपको आंसर बता दिया। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल भी हुई होगी। तो आप प्लीज़ इसे अपने सभी दोस्तों के साथ अभी के अभी इस वीडियो के लिंक को शेयर कर दीजिए, जितना ज़्यादा हो सकता है अपने सभी ग्रुप्स में शेयर कर दीजिए।
अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, लाइक करना भूल गए हैं, तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, इसमें आपका कुछ भी नुकसान नहीं है। और हाँ, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और फेसबुक इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिए। मिलता हूँ फिर आपसे अगली वीडियो में, तब तक आप सब अपना अपना ध्यान रखिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया।